जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, आप सभी के लिए इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से सेकंड मेरिट लिस्ट को लेकर बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ आ चुकी है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे डाक विभाग जीडीएस सेकंड लिस्ट result 2023 के बारे में, जहां पे जीडीएस के महासचिव एसएस महादेवा जी की तरफ से एक और लेटेस्ट अपडेट नोटिफिकेशन आउट किया गया है। इसके बारे में अगर आप लोग जान लेंगे तो आपको दिल से खुशी हो जाएगी, क्योंकि आज वो दिन आ चुका है 8 अप्रैल दिन शनिवार, जहां पे आपकी सेकंड मेरिट लिस्ट आउट की जानी है। सबसे पहले कैसे देखेंगे, कौन से वक्त में एक्टिव रहना है, कैसे आप लोगों को पीडीएफ को डाउनलोड करना होगा, अपना नाम कैसे चेकआउट करना होगा, सारी की सारी प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। साथ में एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगा इसके बारे में कंफर्म जानकारी दी जाएगी। आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, ये वीडियो कंप्लीट पैकेज होने वाला है सेकंड मेरिट लिस्ट को लेकर इन्फॉर्मेशन के लिए, इसीलिए आप लोग इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखेगा। और अगर आप लोगों ने जीडीएस के चालीस हज़ार आठ सौ नवासी पदों के लिए आवेदन किया है और सेकंड मेरिट में नाम आने के बाद आप लोग अपने गांव या जिले के अंदर एबीपीएम, बीपीएम या डाक सेवक की पोस्ट पर सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि कोई भी अपडेट आए उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। पहली लाइन आप लोग देख सकते हैं, सेकंड मेरिट लिस्ट आज जारी, यानी कि जीडीएस के महासचिव ने जो अपडेट दिया था उसमें यह जानकारी उन्होंने दी थी, फ्राइडे यानी शुक्रवार 7 तारीख को अगर शाम तक में आपकी सेकंड लिस्ट नहीं आती तो 100% यहाँ पे 8 तारीख को दिन शनिवार को आपकी सेकंड मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी। डिपार्टमेंटल अपडेट है, न्यूज़ है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है। इसके बारे में मैंने वीडियो भी अपलोड किया, अगर अभी तक आप लोगों ने देखा नहीं है तो कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, उस पर क्लिक करेंगे, जीडीएस के महासचिव की ऑफिशियल वीडियो ओपन हो जाएगी और उसके माध्यम से आप लोग सारी जानकारी को देख सकते हैं। तो कुल मिला के बात यही है कि आज आपका result आएगा, समय आपको बताएंगे। 70% वालों का चयन होगा क्योंकि पिछली बार बहुत हाई कट ऑफ गया था। लेकिन जीडीएस के महासचिव द्वारा एक और बात बताई गई है कि अभी भी 100% वाले नंबर में लगे हुए हैं, लाइन में लगे हुए हैं। तो कई ऐसी जगह डिवीजन सर्कल हो सकते हैं जहां से कट ऑफ कम जाए, लेकिन बहुत सारी ऐसे डिवीजन और सर्कल होने वाले हैं जहां का कट ऑफ आपको 100 टू 100 इस बार भी देखने को मिलेगा। 100 टू 100 होता है कि 70 टू 100 होता है, 80 टू 100 होता है, वो बात की बात है। पहले आपको अपनी मेरिट लिस्ट को चेकआउट करना होगा क्योंकि सेकंड के बाद थर्ड आनी है, फोर्थ भी आनी है। और अभी यहाँ पे 16,000 बच्चों का सक्सेसफुल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ है, लगभग 24 से लेकर 25,000 बच्चों की लिस्ट यहाँ पे आनी तय है सेकंड लिस्ट में। तो आपके पास अभी मौका है ज्वाइन करने का, आपको केवल एक सीट चाहिए, अगर एक सीट मिलती है तो आपकी ज़िंदगी बन जाएगी। ज़िंदगी क्यों बन जाएगी? यहाँ पे भले ही वेतन आपको चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये एवरेज मिलेगा, सब कुछ मिला के, लेकिन जब आपके पास एक्सपीरियंस हो जाएगा, तीन साल की सर्विस हो जाएगी, उसके बाद आप लोग ऊपर लेवल के एग्जाम देंगे, जैसे एमटीएस हो गया, पोस्टमैन हो गया, मेल गार्ड हो गया, इनके एग्जाम देकर आप लोग अच्छा खासा परमानेंट गवर्नमेंट जॉब तो ये भी है, लेकिन बेनिफिट उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन उन पदों पर जो कि MTS sorting assistant, postal assistant की वैकेंसीज हैं पोस्टमैन की, उन पर आप लोगों को कंप्लीट गवर्नमेंट जॉब जैसा बेनिफिट वहाँ पे देखने को मिलेगा और वेतन भी आपको अस्सी हज़ार रुपये के लगभग तक जाने को देखने को मिलेगी। तो यही है बेनिफिट जीडीएस को ज्वाइन करने का। एक बार अगर आपको जॉब मिलती है आपकी ज़िंदगी बन जाएगी। सेकंड लिस्ट वेरिफिकेशन भी कल से स्टार्ट होने वाला है। आपको बता दें कल संडे है, लेकिन यहाँ पे कुछ ऑफिसर्स को जो है तो संडे के दिन भी ओपन रखा जाता है कि वेरिफिकेशन में जो है तो कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो या जो बच्चों को समय दिया गया उसमें कटौती ना हो। इसीलिए जो है तो आज आपकी लिस्ट आनी तय है। चालीस पचास से साठ परसेंट है तो आपको एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि यहाँ पे थर्ड या फोर्थ मेरिट के अंदर आपका नाम आना तय हो सकता है, लेकिन उसके लिए हमको सेकंड लिस्ट देखनी होगी कट ऑफ कितना तक आया नीचे, क्योंकि पहले में तो पूरा का पूरा 95 से लेकर 100 चला गया, इसलिए यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सेकंड में 85 से लेकर 95 तक जाएगा और उसके बाद जो है तो नीचे आता जाएगा धीरे धीरे करके थर्ड और फोर्थ लिस्ट के अंदर। इसके अलावा एक चीज़ और है कि यहाँ पे आपको इस बार डॉक्यूमेंट के अंदर कोई छूट नहीं मिलेगी। अगर आपके पास यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है या फिर मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको रेडी करवा लेना चाहिए। प्रोसेस के बारे में जानकारी ले लेनी चाहिए ताकि जैसे ही आपका नाम आए आप लोग इन डॉक्यूमेंट को बनवा लें, क्योंकि 10 दिन का नॉर्मल समय प्लस 5 दिन का एक्स्ट्रा ग्रेड आपको जो डे दिया जाता है 5 दिन का, ताकि आप लोग जो है तो एक्स्ट्रा दिनों में अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा ले। बाकी अगर आप लोगों ने जीडीएस के महासचिव की ऑफिशियल वीडियो नहीं देखी जो कि सेकंड लिस्ट अपडेट को लेकर है, उसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दे दिया गया, आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट भर्ती है और इसके लिए काफ़ी सारे लोग परेशान रहते हैं, इसीलिए जीडीएस के महासचिव ने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल भी बना लिया है, उसका लिंक भी आपको कमेंट बॉक्स में मिलेगा और वहाँ पर टाइम टू टाइम अपडेट करते रहते हैं। लेकिन इनकी वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है और अगर आपको भाषा समझने में समस्या होती है, लैंग्वेज भी कंप्लीट हिंदी नहीं रहती है, इसलिए इनको जो है तो जो बताते हैं उससे सरल भाषा में मैं जो है तो इसको लेकर आपको समझा देता हूँ। बाकी कट ऑफ देखिए, जनरल 80, ओबीसी का 78 से 88 और यहाँ पे यह ध्यान रखिएगा कि जनरल का 80 से लेकर 90 के बीच में एक्सपेक्ट कर रहे हैं। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब का यहाँ पे 75 से लेकर 85 यानी एससी और एसटी कैटेगरी का 75 से 85 के बीच में, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का उनहत्तर से लेकर उन्यासी के बीच में और इकोनॉमिक इकोनॉमिकली यहाँ पे जो आपका बीकर सेक्शन है इसको यहाँ पे 75 यानी 75 से लेकर 85 के बीच में एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस बार तक कट ऑफ आपका नीचे आ जाएगा। लेकिन ऐसा अगर नहीं होता है तो आपको इंतजार करना है थर्ड वेटिंग का। अब हम बात करते हैं यहाँ पे समय के बारे में कि किस समय आपकी जो मेरिट है वो जारी करी जाएगी।
जैसे कि पिछली बार आपको ध्यान होगा कि लगभग पाँच से छः बजे के बीच में आपकी फर्स्ट मेरिट आई थी, तो ये मान के चलिए कि दोपहर दो बजे से पहले आपकी मेरिट यहाँ पे जारी नहीं करी जाएगी। या यूँ कहें कि डिपार्टमेंट ओपन होता है दस बजे के टाइम पे लगभग, और उसके बाद जब ओपन होगा तो एक घंटे चले जाएंगे उनको जो है तो सेटअप करने में, एक घंटे चले जाएंगे पूरा का पूरा जो है तो फाइनलाइज करने में। उसके बाद ही ये लोग कुछ जो है तो एक्शन लेंगे। तो दो बजे से लेकर दोपहर दो बजे से लेकर शाम के छः बजे तक में आपकी मेरिट किसी भी टाइम जारी हो सकती है। हमारे साथ एक्टिव रहें क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर आप लोग एक्टिव रहते हैं तो आपको हम पल पल की जानकारी दे सकते हैं। नोटिफिकेशन नहीं भी जाता, चैनल को ओपन करते रहिए। आज का दिन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज काफ़ी सारे लोगों के सपने पूरे होने वाले हैं, लगभग चौबीस हज़ार बच्चों के जो कि रियल है, इसमें से उनके सपने पूरे हो जाएंगे, जो कि फेक है वो बाहर हो जाएंगे। इसीलिए आपको एक्टिव रहना है। आपकी सेकंड मेरिट आ रही है, इसी तरह थर्ड भी आएगी। इसके अलावा आपको समय मैंने बता दिया, चौबीस हज़ार बच्चों का होगा ये बता दिया, और आज यानी आठ अप्रैल शनिवार को आपकी मेरिट जारी हो रही ये बता दिया। कट ऑफ मैंने बता दिया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको डॉक्यूमेंट बता दिया। इसके अंदर आपको टेंथ की मार्कशीट, टेंथ का सर्टिफिकेट, यहाँ पे आपको मेडिकल सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट तो कंपलसरी है, साथ में आपको गवर्नमेंट के द्वारा इशू जो है तो आईडी प्रूफ रखना है। इसके अंदर आपका पैन कार्ड हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, और भी जो आपको लगता हो वो आपको रखना है। और इसके अलावा आपको एक और चीज़ ध्यान में रखनी है कि यहाँ पे आपको जिस भी लिस्ट में आपका नाम आएगा उस लिस्ट का आपको जो है तो प्रिंट आउट निकलवा लेना, ताकि वहाँ जाने के बाद आप दिखा सकते हैं कि यहाँ पे हमारा इस लिस्ट में इस पेज में नाम आया है। और दूसरी चीज़ जो आपने फॉर्म भरा हुआ है उस फॉर्म फिलअप का कंप्लीट जो है तो प्रिंट आउट आपको निकलवा लेना है, एडिटेड वर्जन का भी, ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे कि आपका चयन किसी भी वजह से कैंसिल हो जाए। हो सकता है सेकंड टाइम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का मौका ना मिले, फर्स्ट टाइम ही आपका ओके हो जाए और आपकी ज़िंदगी बन जाएगी। अगर एक बार आपको जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवक के किसी भी पद पर, चाहे वो एबीपीएम हो, चाहे बीपीएम हो, चाहे डाक सेवक हो, किसी भी पद पर अगर सरकारी नौकरी मिल जाती है तो नाम बन जाएगा। वेतन भले ही कम है, वेतन को सोच के आपको पीछे नहीं होना है, वेतन तो आगे चल के बढ़ेगा और अपर लेवल की पोस्ट पे जाने के बाद आपको और भी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। जैसे कि जीडीएस के महासचिव ने जानकारी दी थी कि एमटीएस के लेवल पर जीडीएस से प्रमोट होकर लगभग चालीस हज़ार बच्चे जो है तो जा चुके हैं, यानी कि चालीस हज़ार ऐसे बच्चे जो कि जीडीएस में चयनित हुए थे, उनका प्रमोशन आज तक में एमटीएस में किया जा चुका है। तो उनमें से अगर एक में भी आपका नाम आ गया जीडीएस के बाद एमटीएस में, आपकी सारी लाइफ सेट है, बिना किसी टेंशन के आप गवर्नमेंट जॉब का बेनिफिट ले पाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि जो बातें मैंने आपको बताई हैं वो सारी की सारी आपको समझ में आई होंगी। अगर ऐसा लगा हो कि ये वीडियो आपके काम की है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।